वेले बॉर्निंग बच्चों मैं प्रदीप आपका स्वागत करते हूं आपके अपनी चैनल प्रडिफिस्ट प्लरेट में तो आज हम लोग आ चुके हैं फिर से आपके नेक्स लेक्शन में तो यहां पर हम लोग डिस्कस करते हैं आज वैदूत छेत्र रेखा हो या वैदू वैदूत छेत्र रेखा या वैदूत में क्मा किस करें तो पहले टॉपिक आप समझने सब्सक्राइब अबसक्मार कि सब्सक्राइब इलेक्ट्रिक, फील्ड लाइन्स, वैद्यूत, छेद, रेखाएं, फ्रॉट डीटेल पर समझेंगे बच्चों और इसको आज पूरी तरीके से एंकाउंटर करेंगे, यह होता क्या है, जैसे देखिए, कि अगर मैं यहां पर क्लास ले रहा हूं, तो पर्टिक्लर क्लास में जब मैं बात करना सोब करता हूं, तो मेरे से साउंट वियर्स निकलते हैं, और यह साउंट वियर्स आगे चलते हैं, और एक पर्टिक्लर रीज तक पहुचेंगे, एक निश्ची छेतर तक पहुचेंगे, जहां तक बच्चे हमारी बातों को सुन सकते हैं, उससे कह दिया जाएगा कि वो छेतर मेरा क्लास का छेतर होगा, वहां तक क्लासे चल रहा हैं, लेकिन जरह सोच ये कि जहां तक मेरा साउंट नहीं पहुच सकता, मतलब एक लिमिट से जादा अगर हो जाए, तो वहां पर लोग मेरी बातों को नहीं सुन सकते हैं, जहां नहीं सुन सकते है कि एक स्टुम मेरा एक फिल्ड होगा वैसे अगर मैं चार्ज हो तो मेरा एक फिल्ड होगा जहां पर दूसरे चार्ज़ जो है वह आफेक्ट होंगे करता है कुछ ऐसा जो उन पर बल लगा सके जैसे क्लास में अगर मैं से निकलने वाले संटल आन digestive असने बेगारों सुन रहा है टो तक कह सकता है कि हाँ यहां पर क्लास चल रहे यहां यहां पर field है कि नहीं इugenavang कशेद रहा है या ञीं इसे सम एवे में ऐसे संद वेक्ष जैसा ही वैदूत आवेश से बहुत जाकि निकलती है उससे अब काल्परिख रहा चलती है वह काल्परिख रैख्ष यह निर्धारत करती है कि शार्ज का जितना होगा I repeat, किसी वैदुत आवेश से, किसी सोर्स आवेश से, सोर्स आवेश धान जगा सुरोत आवेश कहसे हैं, किसी वैदुत आवेश या बिंदु आवेश या सुरोत आवेश से कुछ लाइन चलती हैं, यह कालपनिक होती है, इसको देख रही सकते हैं, यह हमने एक अपरसप्शन बना रखा, तो किसी आविश से चलने वाली वह कालपनी रेखाए, जो आविश के आसपास शेत्र का निधारण करती है, उसे व्याद्यूत शेत्र रेखाए कहते हैं, समझ में आई बात, यह कालपनी के रेखाए होती है, और कालपनी के रेखाए ही निधारित करेंगी, कितने धन आवेश एक तरफ रिड़ आवेश पॉजिटिव रेगेटिव दोनों चार्ज होते हैं तो क्या दोनों का छेत्र होता होगा तो निश्यत बात है कि दोनों का चार्ज का फिल्ड होगा ना दोनों आवेश है तो पॉजिटिव का जैसा बीहेवियर होगा वैसा ही नेगेट तो हमने उसको category में divide कर दिया है, कि अधर positive होगा, तो positive का काम क्या होता है, दूसरे point charges को push करना, right, push करना, ठकेला, और negative charges का काम क्या है, अपनी और attract करना, basically अपनी और attract करने का काम किसका है, negative का है, एक छोटी सी बात और दिमाग में, जहन में हमेशा हमेशा अगले fit कर लीजे, वैदुत आवेस की पैचार, उसका प्रतिकरशन गुड़ होता है, उसका आकरशन तो होता है, लेकिन special property प्रतिकरशन होता है, याद रखे हमेशा काम देगा, अब वापस से हम लोग fill lines के बार में बात कर रहे हैं, तो fill lines का मतलब, अच्छे तरे रिखाओं का मतलब positive का behavior अल अभी तक तो आपने केवल वैदुत छेतर रेखाओं को सुना, जब कि आप किसी से बात करते हो ना तो सबसे पहले तो उसकी existence के बार में पूछते हो, कि आप कैसे exist करते हो, फिर उसकी properties पूछते हो कि आपकी गुड़ क्या है, तो ऐसे ही हम लोग वैदुत छेतर रेखाओ जो कि किसी आवेश का छेतर रेखाओं करती है, और चलती किसी आवेश से ही चलेगी और कहां से, तो वैदुत आवेश से ही चलेए, वैदुत आवेश का इच्छत रेखाओं कर रही है, तो इसकी गुड़ भी कुछ होगे, जिससे यह जाना जाएगा, तो एक एक करके इसक स्रूथ आवेश, सिंग, चलने वाली, बंग कालपनिक रेखाएं, कालपनिक इसलिए क्योंकि हम सिर्फ अपने इमेजिनेशन के इसको बढ़ते हैं, देखताने एग्जस्ट भी नहीं करेगा फिलार, लेकिन जैसे साउंड वेट्स को नहीं देख सकते, तो क्या साउंड इसलिए करते हैं, लेकिन हम इसके इफेक्ट को देखते हैं, वैसा ही यहां पर भी वहीं कहां ही हुँ, चलने वाली वकालपनिक रेखाएं, जो, वैदुच्छेत्र, निर्धारित करती है, निर्धारित करती है, वैदुच्छेत्र, निर्धारित करती है, और सबसे इंपोर्टेंट ली यह बाते हो गई, वैदुच्छेत्र, निर्धारित करते हैं, लेकिन याद रखिए, कि इसके इंपोर्टेंट इसकी प्रॉपर्टी समझना, तो यह लाइन्स कैसी होगी है, कब तक चलेगी, तो हम लोग तो इंसान है, तो हमसे साउंड एक लिविट तक चलेगी, और जब हम चाहेंगे, रोग देंगे, इसमें क्या है, कि अगर मैं किसी आवेज के बारे में बात करूं, तो वो तो कोई लिविंग दी है, नहीं, वो तो एक निर्धी पार्टिकल है, तो निर्धी प प्रॉपर्टीज क्या होगी, इसकी आवेज की नहीं वैदूत उछेदर देखाओंगी, तो प्रॉपर्टीज, तो सबसे पहली प्रॉपर्टी या सतत, सतत एवां निश्कोड बक्र बनाती है, निश्कोड बक्र बनाती है, निश्कोड बनाती है, या फिर आप क्या सततत का मतलब होता है, लगातार, continuous, लगातार चलती रहती है, तो इससे आवेज ऐसा रहेंगी, कि किसी एक टाइम पर चलेंगी, आपनी टाइम पर नहीं चलेंगी, ये लगातार चलती है, और चलती रहती है, निश्कोड का मतलब होता है, इसका कोई कोड ने धारित नहीं होता है, याद रखेगा, निश्कोड का मतलब इसका कोड धा, इतना उसे निश्पोड कहते हैं तो यह सतत रूप से चलती रहती हैं दूसरा अब मैं इसके बारे बात करूँ तो अब पॉजिटिव चार्ज का यह फिल्ड करेक्टरिस्टिक कैसा होगा तो यह धरावेश के लिए धरावेश के लिए पहले समझेंगे डाइगराम से तो यह हमारे पास पॉजिटिव चार्ज है यह हमारे पास निगिटिव चार्ज है तो दोनों का अगरवा सेंगतों से नहीं होना चाहिए तो यह भी एफेक्ट आङगेम होगा यहesian मतलब होगा यह फिल्यूद से लिंग होने कैने यानतर दोनों के करेक्टरिक का है मतलब कि इसका पुश करने का होगा इस्लिए इसके लाइन शुरें वो आउटवर्ट दिखाई जाती है मतलब बाहर की ओर दिखाई जाती है और क्यों कि अट्रैक्क करता है सहकत है अपने हिसाब से इसको दिखा दिया इंवर्ड क्यों दिखा लिए अब इसको पहरा हुं इसको समझना कैसे है यह तो आपको पता है यह ट्रैक करता है यह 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 कहानी तो सुमझ में आरे लेगे हम्यार्व कैसे रखेंगे कब बाहर प्रत अंदर तो याज ध्यान जैए कि पॉस्टिव चार्ट वचे का मतलब ही होता है कि आपके पास जादा है तो आप डोनेट कर रहे हो और नेगेटिव का मतलब ही है कि आपके पास कमी है तो आप ले रहे हैं इस तरीके से तो अलग-अलग आपने लक्षन दिखा दिए पॉस्टिव के करेंटर स्टिक बाहर क्यों मतलब लाइंस आउवर्ड होंगी और नेगेटिव के इनवर्ड तो इसको हम लोग कहते हैं त्रिजिता का मतलब यह होता है कि चार्ज के आज पास ऐसा नहीं है कि एक तरफ इफेक्ट जादा होगा एक तरफ कम होगा ऐसा नहीं है अगर यहां पे हूं मैं बाग कर रहा हूं तो मेरा एफेक्ट चारो तरफ तो इक्वल होगा रहा वैसे ही कहानी यहां पर है कि कि इस तरह हम लाइंस बनाएंगे कि हर जगँ एक्वल इफेक्ट डाल चके और उसके लिए लाइंस आपको क्या करना होगी रेडियल मतब त्र त्रिजयता मतंब रेडिये त्रिजयता बाहर की ओर एवं रडावेश के लिए त्रिजयता अंदर की और होती है राइट अंदर की ओर होती है त्रिजयता बाहर की ओर आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया कि यह लाइट करते हैं कि इसका अच्छे तरक कैसा होगा तो देखिए अगर मैं बात पर तो यह जाती तो इंफानाइट की ओर आती है इंफानाइट से इसलिए क्यूंकि किसी यह लाइट जो है किसे इसका इंफानाइट तक फैला होगा है लेकिन आइडेली यह ऐसा पॉसिबल नहीं है तो अगर में बात करूं धनाविश्ट और रिणाविश्ट के लिए तो अगर में पास पॉस्टिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज दोनों है तो क्या होगा तो सिदिख सी बात है इस इसकी रिक्वाइबनेंट क्या में यह यह देशकता और इसकी लैंस यहां से रवोंगी और जली आएगी यह नियुटिव स्लव्य चाहिए लिए लेट ऐसे तो फॉस्टिव से जॅझराँ हो रहे हैं नेडे नेडे जारीक्श कूcimento के लिए जारी तो यह थे क्यों कि इसकी जरूवर्त थी कि इसको चैए ता लाइज चैये यह लाइज लूंस कहाई बाहर जा रही है ना colonialism करता है ऑर एक्शन करता है इसकी लाइस अंदर अभ这么 not Violet Ły इंट में उर्षाव मेंeledं ऑर उन्य रिखाए न्टि प्रिजाती हैं, आवेशों में छेत्र रिखाएं, धनावेश से चल कर रिडावेश में समाप्थ होती है, प्रिजाती है, जो इसकी धिश्टी प्रॉपटी होगी, गनी गनी समाप्थ होती है, छेत्र रेखाएं एक दुसरे से प्रतिकर्षित होती है सीधी सी बात है कि आप एक फिल्ड के होते हैं दुसरे के पास रहना पसंद नहीं करोगे एक दुसरे के पास रहना पसंद नहीं मतलब के फिल्लेंस एक दुसरे से दूर हटके इसका विरोध प्रदेशित करेंगे अब यह पास दो सजयतिया प्लस प्लस है यह लाइंस देखिए इस तरह से वर देखिए यह थैकली साइज सी इस दिफ्लाइज इधर भी देखिए दोनों बाहर के ओर निकलना चाहरा है इधर भी इधर वह इपिजीद आप नीची भी ट्रॉभ आपके इस पैसी इस तुसर इस वाले प्रवाव नहीं दे पाता तो इस वाले प्रॉस को हम लोग कहते हैं उदासीन बिंदू किसे कहते हैं जहां पर वैदुल-चेत्र का प्रवाव नहीं होता मतलब कि अगर आप यहां पर कोई आवेश रखोगे तो उस पर कोई बल नहीं लगेगा क्योंकि आपको पता यह धन आवेश है तो बल रेखाएं हमेशा बाहर की और आप दिखा लिया अगर मैं बात करूं तब जब दो आवेश हैं दूसरे के का हो काफी निकट हो मतलब की न दोनों के कमपाइं जो सामराज मतलब फिल्ड होगा इसको हम लोग कहते हैं संविभव तो इसके बारे में बात करेंगे बच्चों बस जानते रहेगा कि संविभव पिश्ट तब कहते हैं जब बड़े बड़े दूरी पर हो तो बिन्न बिन्न बिन्दू आवेश हो तो मेरे पास कोई ऐसा ब्रहबर रेखाये हैं जो कि चल रहा है तो आपको पता ही है बैदू छेत्र रेखाये चलेंगी तो एक निश्चिते सामें चलती है तो दो छेत्र रेखायें एक दूसरे को कभी नहीं काटती काटती है क्यों नहीं काटेंगी अगर ये काट देंगी तो कटान बिन्दू पर इनकी दो दिशाएं संभव हो जाएंगी माले भी बिन्दू पर काटती है तो इसकी दो दिशाएं होंगी जो की संभव नहीं है आपको लिखना होगा कि कटान बिन्दू पर यदि काटेगी तब कटान बिन्दु पर दो दिशाएं देख रहां दो दिशाएं निरूपी थोंगी निरूपी थोंगी जो असंभव है जो असंभव मतब यह कहीं कटान बिन्दु पर दो दिशाएं इसका मतब वह एक उसरे का प्रभाव यहां पर समाप्त कर देगी जो की पॉसिबल नहीं कि दो वैदुद छेदर रखाएं तो से वह काट करके वाँ का वैदुद छेदर वैदुद आवेश की मात्रा वैदुद छेदर रेखाएं के आनुक्रमानुपाती होती अर्था जितना ज्यादा आवेश होगा मान लिजिए अगर कोई क्यों आवेश है तो क्यों आवेश से चार रेखाएं निकल रही है तो टू क्यों आवेश से कितने रेखाएं निकलेंगी और ज्यादा निकलेंगी इसका मतलब कि और ज्यादा छेदर होगा स्ट्रॉम पुरिति कनायि निकलेनी तो जितना जादा मात्र अपण ज्यतनी ज्यादा रिखाएं आ क्वाड़तक है वाधुद छेटर का परिवार्ण हाँ रहीं में सबसे ज्यादा प़ल लगाएंगा कुर्ब सबसे ज्यादा वैदूर नेश्ट है यदि चेत्र रिखाएं सम्दुरस्त है चेत्र रिखाएं सम्दुरस्त है तब एक समान वैदुत चेत्र को निरूपित करती है चेत्र को यूनिफॉए और यहि हैं यूण नौनिफॉए इलयक्टिक को निरुपित करेगा तो जो रिखाएं दूर दूर होगी वो रिखाएं आपकी कहलाती हैं और समान वैदुचेतर के सारे गुडों को डिस्कस कर लिया है वैदुचेतर के पाक हमें पाणा पधयाँ मेंल पार कर 애녀े अगले बोज बी दो कि आपको आट अ